2022 के चुनाव का जो बिगुल है वो बच चुका है। चौदह फरवरी को मतदान होने हैं और सभी जो प्रत्याशी हैं उनके नामों की यहाँ पर घोषणा हो चुकी है। वहीं अब कुछ जो बागी प्रत्याशी हैं वो निर्दलीय यहाँ चुनाव लड़ने की यहाँ पर हुंकार भर रहे हैं। ये बातचीत करते हैं डोईवाला विधानसभा के nirdaliya pratyashi सुभाष भट्ट जी से। भट्ट जी, आप डोईवाला से nirdaliya pratyashi के रूप में नामांकन करने जा रहे हैं, तो क्या कुछ रहा आपका? इतने साल से आप लोग भाजपा से जुड़े हुए हैं, तो भाजपा आपकी तरह से नज़रअंदाज यहाँ पर करती आ रही है लगातार।
हाँ, भारतीय जनता पार्टी से 21 वर्षों से लगभग जुड़ा हूँ और बाल्यकाल से स्वयंसेवक भी रहा हूँ और लंबे अरसे तक भारतीय जनता पार्टी को अपनी सेवाएं देते रहा हूँ, जिस भी मोर्चे पे लगाया है। लेकिन जो वर्तमान में राजनीति का स्वरूप है, जो वर्तमान में और विशेष करके डोईवाला विधानसभा में और जो कैंडिडेटों को लेके अदला बदली और इसमें महिलाओं के सम्मान को भी ठेस पहुंच रही है और युवाओं के सम्मान को भी ठेस पहुंच रही है, तो सारे हमारे साथियों ने तय किया कि इस बार हमें भी मैदान में डटकर इन सारी चुनौतियों का सामना करना है और जनता के लिए हम लोग अपने विभिन्न सामाजिक माध्यमों से हमेशा सेवा करते रहें। और जितने भी प्रत्याशी आज चाहे भारतीय जनता पार्टी मैदान में उतार रही है चाहे अन्य दल उतार रहे हैं, तो कोरोना कालखंड में कहाँ थे, मेरा प्रश्न है उनसे। और कोरोना कालखंड की हमारी सेवाओं का मूल्यांकन करे जनता कि हम लोग कोरोना कालखंड में अपनी जनता के बीच में थे, लगातार उनकी अपनी सेवाएं दे रहे थे। जब ये बड़े-बड़े नेता जो आज राजनीति खेल रहे हैं हमारे कैंडिडेटों के साथ, कभी उसको कभी इसको कभी उसको अपनी गोटियों पे नचा रहे हैं, यहाँ की जनता को भी जनता के साथ वो धोखा कर रहे हैं। और ये इन लोगों से पूछना चाहता हूँ, ऐसी गोटियाँ वो तब क्यों नहीं खेल रहे थे जब पूरे आ, हमारा राज्य, हमारे ये प्रदेश की, हमारी डोईवाला विधानसभा की जनता कोरोना में ऑक्सीजन के लिए जूझ रही थी, तो ये नेता लोग कहाँ थे उस समय? डोईवाला, विशेष करके डोईवाला विधानसभा के जो जनप्रतिनिधि हैं और जो चुनाव मैदान में आप कूदना चाहते हैं, उनसे मेरा सवाल है सीधा सीधा।
भट्ट जी, अब तो जितने भी चुनाव उत्तराखंड में हुए हैं तो उसमें आपने डोईवाला विधानसभा सीट के लिए काफ़ी मेहनत यहाँ पर करी है। जो भी प्रत्याशी उतारे गए हैं उनको आपने जिताऊ कैंडिडेट हमें बनाया है इस समय, फिर भी आपकी नज़र अंदाज की यहाँ पर कुछ ना एक बड़ा सवाल पैदा करते हैं। क्या तो उनको डर है कि अगर भट्ट जी को टिकट देते हैं तो उनकी राजनीति पर कोई खतरा है?
राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हर किसी की रहती हैं, अपने अपने राजनीतिक स्वार्थों के लिए वो जो ज़मीनी कार्यकर्ता हैं उनको नज़रअंदाज करने का जो जो बीड़ा चंद नेता लोग उठाते हैं कि ये ज़मीनी नेता है, अगर ये और इसमें योग्यता है तो उसकी योग्यता को दबाने का काम करते हैं कुछ नेता लोग। मैं सब पे आरोप नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन चंद नेता लोग जो जो ये समय समय पर जो योग्यता वाले लोग हैं उनको दबाने का काम कर रहे हैं और इसको लेकर बड़ी पीड़ा है। और मैं भी बड़े जो साथी लोग हैं उनके उनके सहयोग के बल पर ही चुनाव मैदान में कूदने जा रहा हूं। और मुझे उम्मीद है कि जनता, मैं यहाँ से दो बार जिला पंचायत का सदस्य भी रहा हूँ, एक बार मेरी माताजी निर्दलीय जिला पंचायत का सदस्य इसी विधानसभा के क्षेत्र से जीत के आई हैं, तब भी पार्टी ने हमें नज़रअंदाज किया। तो पिछले चुनाव में हम लोग बड़े नेताओं के कहने पे मैंने स्वयं यहाँ मीटिंग में जब बड़े नेताओं ने संपर्क किया, समझाया और सम्मान देने की बात करी तो मैंने खुद अपना नामांकन वापस लिया, नाम ना नाम, नामांकन भरने गए, लेकिन उसके बाद भी अनदेखी पे अनदेखी अनदेखी पे अनदेखी। ये मेरी अनदेखी होती तब भी तमाम जो लोग योग्यता के आधार पर आगे बढ़ना चाहते हैं उन सभी की अनदेखी की जा रही है पार्टी में।
अच्छा भट्ट जी, प्राथमिकता क्या होने वाली है विधानसभा के लिए आगे के लिए?
प्राथमिकता है हमारी सड़क, बिजली, पानी के अतिरिक्त भी हम लोग नई सोच के साथ इस विधानसभा में काम करेंगे। युवाओं को जो विशेषकर रोजगार के क्षेत्र में जो रोजगार के क्षेत्र में जो काम होना चाहिए था इस विधानसभा में, वो काम नगण्य है अभी भी। और उस रोजगार की दिशा में और जो इस क्षेत्र में बहुत बड़ा क्षेत्र ऐसा है जहाँ पे अभी भी सड़कों का निर्माण नहीं पहुँचा है। आपके चैनल से ही मुझे कुछ जगहों की ऐसी खबरें मिली हैं कि जहाँ पे आज तक आज़ादी के बाद भी सड़कें नहीं पहुँच पाई है। हमने आज़ादी के बाद भी, मेरा जिला पंचायत के दौरान भी ये ध्येय रहा है कि जहाँ आज़ादी के बाद तक सड़क नहीं पहुँची वहाँ पहुँचाने का काम किया। जैसे हमारा नवादा का क्षेत्र है, उसमें हमने आज़ादी के बाद सड़कें बनाने पहुँचाने का काम किया। यही काम हमारा चुनाव जीतने के बाद उन क्षेत्रों में रहेगा जिन क्षेत्रों में आज तक आज़ादी के बाद सड़कें नहीं पहुंची है, वहाँ स्वास्थ्य सुविधा नहीं पहुंची। इस हमारा सौभाग्य कह लीजिए कि यहाँ से बहुत डोईवाला विधानसभा से बहुत वरिष्ठ वरिष्ठ नेता आगे बढ़ के गए, लेकिन डोईवाला विधानसभा को जो मिलना चाहिए था उसमें अभी बहुत कमियाँ हैं, उन कमियों को दूर करेंगे और विशेष करके जो युवा और महिलाएं हैं उनको रोजगार के साधन से हम लोग संपन्न बनाएंगे और विज़न के साथ काम करेंगे और सबको साथ में लेके काम करेंगे।
भट्ट जी, एक आखिरी संदेश ऐसे राजनेताओं के लिए जो जमीनी कार्यकर्ताओं को दबाने का यहाँ पे काम करते हैं, उनको क्या कुछ कहेंगे अभी?
उनको विशेष रूप से कहूँगा कि ईश्वर सद्बुद्धि दे और अपने जिस तरह अगर वो यही काम अपने अगर भारतीय जनता पार्टी को वरिष्ठ नेता लोग अपना परिवार मानते हैं तो वो अपने आ, सभी लोग समय समय पे कहते हैं कि भारतीय जनता मेरा परिवार है। अगर ऐसी चोट वो अपने परिवार में अपने बच्चों के साथ करके दिखाए ना कि मैं इस बेटे को आगे नहीं बढ़ाता हूँ और बाहर से लेके उसको आगे बढ़ाता हूँ, तो तब मैं मेरा सवाल उनसे है कि ऐसी कोशिश वो अपने परिवार में करके देखें, तब उनको कार्यकर्ता ये योग्यता के बल पर आगे बढ़ना चाहते हैं, उनकी पीड़ा तब उनको समझ में आएगी।
हर खबर में होगी हमारी नजर। खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।